हेलो स्टूडेंट, आज हम लोग क्लास टेंथ का math chapter four quadratic equation का Important Question देखेंगे। हम लोग इस वीडियो में सिर्फ केवल Important Question देखेंगे, इसका सॉल्यूशन नहीं देखेंगे। सॉल्यूशन देखने में बहुत टाइम चले जाएगा इसका, इसीलिए आपको मैं सिर्फ क्वेश्चन बताऊंगा और आपको इसका आंसर लिंक डिस्क्रिप्शन लिंक में मिल जाएगा या आप प्लेलिस्ट में जाके देख सकते हैं। मैंने आपके लिए चैप्टर वाइज क्वेश्चन वाइज आपके लिए क्या क्या मैंने सॉल्यूशन करके रखा है, सॉल्व कर रखा है मैंने सारे क्वेश्चन। तो चलिए देखते हैं हम लोग का सबसे चैप्टर 4.1 में Important Question हम लोग का क्या है। तो टू नंबर चैप्टर 4.1 में Question No.2, ये क्या बहुत इंपॉर्टेंट है। Question No.2 जितने भी क्वेश्चन सब इंपॉर्टेंट है। Represent the following situation in the form of quadratic equation. First क्या कह रहा था, area of rectangular plot is 528 meter square, the length of the plot is one more than twice its breadth. We find need to we need to find the length and breadth of the plot. देखिए हम लोग क्या कर रहा है, एक एरिया रेक्टेंगुलर प्लॉट है जिसका एरिया कितना दे दिया गया हम लोग को five hundred, 528 metre square और लेंथ क्या है, ब्रेथ से उसके ट्वाइस से वन अधिक है ना, वन मोर है कह रहा है। लेंथ जो है उसके ब्रेथ से कितना अधिक है, उसके ब्रेथ से दुगने से एक अधिक है कह रहा है। याद रखें, फिर से समझा रहा हूँ यहाँ पे, जो लेंथ है वो ब्रेथ से दुगने से एक अधिक है। तो हम लोग को लेंथ, लेंथ और ब्रेथ फाइंड करके बताना है। यह था हम लोग का टू का वन। अब देखते हैं टू का टू हम लोग का क्या करा है, the product of two consecutive positive integers is कितना है 306। We need to find the integers. देखिए हम लोग क्या करें, दो दो कंसेक्यूटिव पॉजिटिव इंटीजर जिनका प्रो-, जिनका प्रोडक्ट कितना है 306 है, तो वो हम लोग को बताना है वो इंटीजर्स क्या है। Rohan mothers is 26 years old, older than him. The product of their age, ages in 3 years from now will be 360. We would like to find Rohan present age. देखिए क्या कह रहा है, रोहन की माँ रोहन से 26 साल क्या है बड़ी है। आज से 3 साल बाद उनके एज का प्रोडक्ट कितना हो जाएगा 360। तो हम लोग को क्या बताना है, रोहन का प्रेजेंट एज क्या है। अब देखिए टू का फोर ही, टू का फोर में क्या है हम लोग का देखते हैं। A train travels a distance of 480 kilometre at a uniform speed. एक ट्रेन है जो ट्रा-, कितना डिस्टेंस ट्रैवल कर रही है, 480 किलोमीटर डिस्टेंस ट्रैवल कर रही है। If the speed of, if the speed had been 8 kilometre less, अगर उसके स्पीड में क्या करें 8 किलोमीटर हम लोग क्या कर दे, कम कर दे उसकी स्पीड में, then it would have taken 3 hours more to cover the same distance. तो वो सेम डिस्टेंस कवर करने में 3 घंटा अधिक लेगी। We need to find the speed of the train. तो हम लोग को क्या फाइंड करना है, ट्रेन का स्पीड हम लोग को फाइंड करना है। यह था हम लोग के 4.1 के सारे Important Question. 2 नंबर का सारा क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है, आप पढ़ के जरूर जाइए, आपको एग्जाम में जरूर कुछ ना कुछ मिल जाएंगे। अब चलिए हम आगे देखेंगे। अब एक्सरसाइज 4.2 में आ जाते हैं। 4.2 में इसका Question No.
3, 4, 5 और 6, ये बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। तो चलिए मैं कुछ कुछ क्वेश्चन को बता देता हूँ। जैसे हम लोग का यहाँ पे क्या है, Question No.3, find two number whose sum is 27, product is one hundred eighty two. देखिए क्या कर रहा है, दो नंबर है जिसका सम कितना 27 है और प्रोडक्ट कितना है हम लोग का 182। और फिर क्या है, four, four number question, find two consecutive positive integer sum of whose square is 365। देखिए क्या कह रहा है, दो कंसेक्यूटिव पॉजिटिव इंटीजर बताना है जिनका सम का स्क्वायर कितना है, जिसका स्क्वायर का सम कितना है, स्क्वायर का सम ना कितना है 365 है, तो आप लोग को वो बताना है। अब चलिए आगे देखते हैं। The altitude of a right triangle is 7 centimetre less than its base if hypotenuse is 13 centimeter, find the other two sides. Question number 5 है ना, Question No.5 है। तो हम लोग का क्या कह रहा है, एक राइट ट्रायंगल है जिसमें जो एल्टीट्यूड है वो क्या है, बेस से 7 सेंटीमीटर है, 7 सेंटीमीटर कम है ना, बेस से 7 सेंटीमीटर क्या है, कम है, और हाइपोटेनस क्या है हम लोग का 13 सेंटीमीटर। तो हम लोग को क्या फाइंड करने का रहा है, टू अदर साइड्स फाइंड करना है, यानी कि हम लोग का क्या फाइंड करना है, परपेंडिकुलर जिसे हम एल्टीट्यूड भी कहते हैं, और बेस हम लोग को फाइंड करने कह रहा है। यह था हम लोग का Question no.5. तो चलिए अब देखेंगे Question no.6. यहाँ थोड़ा पानी भी आ रहा है, मैं सुबह उठ के आपके लिए वीडियो बना रहा हूँ, सुबह 5 बजे उठ के मैं आपके लिए वीडियो बना रहा हूँ, तो यहाँ थोड़ा पानी आ रहा है। तो चलिए हम लोग आप आगे देखेंगे क्या कह रहा है। Cottage industry produce a certain number of pottery article in a day. देखिए एक बर्तन बनाने वाला, ठीक है, क्या है, इंडस्ट्री है, तो वो क्या करता है, बर्तन बनाता है। It was observed on a particular day that the cost of production of each article was 3 more than twice the number of articles produced on that day. तो वो एक दिन क्या ऑब्जर्व करता है कि जितना वो उसको क्या को क्या होता है, जो प्रोडक्शन करता है ना, जो वो भी बर्तन बनाता है, जो भी बनाता है, तो मतलब कि बर्तन का जो प्राइस होता है ना, वो क्या होता है, उसके जो जितना बर्तन बनाता है ना, जैसे, अ, जो बर्तन बनाता है उसके दुगने से 3 अधिक होता है। क्या होता है, इस आर्टिकल क्या, क्या कह रहे हैं यहाँ पे, ध्यान समझिए ना। It was observed on a particular day, वो किसी पर्टिकुलर डे दिन क्या करता है, ऑब्जर्व करता है that the cost of production of each article, each article प्रत्येक जितना आर्टिकल बनाता है बर्तन, प्रत्येक को जो कॉस्ट है उसका वो क्या होता है, नंबर ऑफ आर्टिकल्स के क्या होता है, दुगने से 3 अधिक होता है। और उस दिन वो उसको कितना रुपए, कितना रुपए मतलब कि लागत होता है, कितना रुपए कमाता है, वो 90 रुपये कमाता है। तो हम लोग को पूछ रहा है कि वो कितना आर्टिकल उसने बनाया और एक आर्टिकल का दाम कितना है, उसने कितना प्रो-, अ, आर्टिकल प्रोड्यूस किया और एक आर्टिकल का क्या है दाम बताना है हम लोग को।
ठीक है, क्योंकि यहाँ पे हम लोग क्या कह रहा है, जितना भी प्रोडक्शन होता है तो ईच आर्टिकल कितना होता है हम लोग का, कॉस्ट कितना होता है, जितना वो आर्टिकल बनाता है उसके दुगने से तीन अधिक होता है, उसके दुगने से तीन अधिक होता है कह रहा है। तो ये हम लोग का क्वेश्चन है, मैंने आपको समझा दिया ताकि आपको एग्जाम में ज़्यादा प्रयास करना ना पड़े, आप डायरेक्ट एग्जाम में जाइए, इन क्वेश्चन को आपको दिखता है तो डायरेक्ट आप सॉल्व करते जाइए। और हमेशा याद रखिएगा जो ज़्यादा नंबर का रहता है सबसे पहले आप उसको सॉल्व करिए, क्योंकि जो कम नंबर का रहता है उसमें थोड़ा क्वेश्चन घुमाया हुआ, घुमाया हुआ भी रहता है और आपको उतना ही समय लगेगा जितना आपको ज़्यादा नंबर का बनाने में समय लगता है। इसलिए सबसे पहले आप क्या करें, जो ज़्यादा नंबर का है उसको सॉल्व करते करते आइए, फिर उससे कम का नंबर, जैसे आपके हो सकता है छः न-, छः नंबर का सबसे ज़्यादा आता है तो छः नंबर का पहले सॉल्व करिए, फिर तीन नंबर का, चार नंबर पहले, फिर चार का, फिर तीन का, फिर दो का, फिर एक का, इस तरीके से आप सॉल्व करते आइए तो आपका टाइम भी बचेगा। क्योंकि जो कुछ कुछ क्वेश्चन होते हैं जो, अ, अधिकतर नीचे में क्या कहते हैं, जो कम नंबर का तो घुमाया हुआ रहता है, उसमें टाइम भी लग जाता है और जितना आपको, जितना समय आपको, अ, लंबा क्वेश्चन बनाने में लगेगा उतना ही समय आपको क्या छोटा क्वेश्चन बनाने में लगेगा। इसीलिए आप एक काम करिए, सबसे पहले बड़े क्वेश्चन को बनाइए जिसमें ज़्यादा मार्क्स मिलेगा, जल्दी जल्दी बनाइए और फिर छोटे को बनाइए। अब चलिए हम लोग आगे देखते हैं एक्सरसाइज 4.3 का Question No.1 जो बहुत इंपॉर्टेंट है। Find the roots of the following quadratic equation if they exist by the method of completing the square. देखिए हम लोग, मैंने आपके लिए लिख दिया, ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, आपको क्या बताना है, रूट्स बताना है। फाइंड द रूट्स, तो आप लोग जानते हैं फॉर्मूला, आप जानते हैं, लगा सकते हैं। इस टाइप के सारे क्वेश्चन को आप सॉल्व कर लीजिए। हो सकता है 2 3 में भी कुछ क्वेश्चन होंगे, उसको भी आप सॉल्व कर लीजिए ताकि आपको एग्जाम में कोई दिक्कत ना हो। 2 और 3 भी वैसे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, आप उनको भी देख सकते हैं एक बार। वैसे तो ये सब आपको निकालने आता है, इसीलिए मैं उन सबको ज़्यादा ध्यान नहीं दिया, मैंने थोड़ा जो लगा रहा है मेरे को उसको मैंने आपके लिए यहाँ पे लिखा है। अब Question No.4, exercise three, uh, sorry, exercise 4.3 का Question No.4, the sum of reciprocal of Rahman's age 3 years ago and 5 years from now is 1 by 3, find the present age. क्या कह रहा है देखिए, रहमान का जो एज है, अब यहाँ पे समझिए, 3 साल पहले और 5 साल बाद के रेसिप्रोकल का सम कितना है हम लोग का, 1/3। तो हम लोग को प्रेजेंट एज फाइंड करना है। फिर से समझिए, रहमान का जो एज है 3 साल पहले का और 5 साल बाद का, 3 साल पहले और 5 साल बाद का एज का जो रेसिप्रोकल है, रेसिप्रोकल मतलब उल्टा कर देना ना, जैसे 2 है तो रेसिप्रोकल करेंगे तो 1/2 हो जाएगा, 3 है तो रेसिप्रोकल कर देंगे 1/3। तो इनका एज का रेसिप्रोकल का सम कितना है, इसके रेज, इसके एज का रेसिप्रोकल का सम कितना है बोल रहा है 1/3 है। तो हम लोग को उसका क्या करना है, प्रेजेंट एज फाइंड करना है।
अब चलिए हम लोग आगे देखेंगे। क्वेश्चन नंबर इसका 5 भी बहुत इंपॉर्टेंट है। क्या लिखा है, in a class test the sum of Shefali marks in mathematics and English is 30। देखिए क्या कह रहा है, शेफाली एक एग्जाम मतलब एग्जाम लिखती है, टेस्ट लिखती है, टेस्ट बोल रहा है तो टेस्ट लिखती है, जिसमें उसका मैथमेटिक्स और इंग्लिश का, आ, मार्क्स का सम कितना है, 30 है। क्या कह रहा है आगे, had she got 2 marks more in mathematics, वो क्या करती है मैथमेटिक्स में 2 मार्क्स ज़्यादा लाती है, 3 मार्क्स लेस इन इंग्लिश, और इंग्लिश में 3 मार्क्स कम लेके आती है। तो हम लोग क्या कर रहे हैं, the product of their marks would have been 210। दो दोनों का जो मार्क्स का जो प्रोडक्ट है वो कितना है हम लोग के कितना आता है, 210 आता है। तो find her marks in two subject, तो उसके सब्जेक्ट में दोनों सब्जेक्ट में कितना मार्क्स आए वो हम लोग को क्या करना है, बताना है। अब चलिए आगे देखते हैं Question No.6, the diagonal of a rectangular field is 60 meters more than the shorter side. If the longer side is 30 meter more than the shorter side, find the side of the field. देखिए हम लोग क्या कह रहा है, एक रेक्टेंगुलर फील्ड है जिसका डायगोनल क्या है, शॉर्टर साइड से 60 मीटर अधिक है और जो लॉन्गर साइड है वो 30 मीटर अधिक है किससे, शॉर्टर साइड से। तो हम लोग का वो साइड बताना है। फिर से समझिए, जो डायगोनल है वो क्या है, एक रेक्टेंगुलर, सबसे पहले समझिए एक रेक्टेंगुलर जिसका डायगोनल क्या है, शॉर्टर साइड से सिक्सटी, 60 मीटर अधिक है और जो लॉन्गर साइड है वो क्या है, 30 मीटर अधिक है किससे, शॉर्टर साइड से। तो हम लोग को फा-, वो क्या करना है, साइड बताना है इस फील्ड का। अब चलिए हम लोग यहाँ पे देखते हैं Question No.7, the difference of square of two number is 180, the square of the smaller number is 8 times the larger number, find the two numbers. देखिए हम लोग क्या कर रहे हैं, दो नंबर के स्क्वायर का डिफरेंस कितना क्या रहा है 180, और जो स्मॉल नंबर वो कितना 8 टाइम्स है लार्जर नंबर के। तो हम लोग को क्या करना है, बताना है वो नंबर क्या है। चलिए अब हम लोग आगे देखेंगे Question No.8, हम लोग का भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। यहाँ पे क्या है, the train travels 360 kilometre at a uniform speed. देखिए ट्रेन क्या कर रहा है, कितने स्पीड से ट्रैवल कर रहा है, 360 किलोमीटर से क्या कर रहा है, सॉरी एक ट्रेन है जो 360 किलोमीटर क्या करता है, ट्रैवल करता है यूनिफॉर्म स्पीड से। फिर समझिए एक ट्रेन है जो 360 किलोमीटर ट्रैवल करता है यूनिफॉर्म स्पीड से। If the speed had been 5 kilometre per hour more it would have taken 1 hour less for the same journey. अगर उसकी स्पीड को, उसकी स्पीड में 5 किलोमीटर पर आवर क्या करेंगे, बढ़ा दिया जाए तो जर-, जो सेम जर्नी को तय करने में 1 घंटा कम लेता है। ठीक है, क्या कहते हैं, 1 घंटा कम लेता है। तो हम लोग को क्या करना है, उस ट्रेन की स्पीड क्या करना है, बताना है। अब यहाँ पे देखते हैं Question No.9, 2 water taps together can fill a tank in nine whole three by Nine whole three by eight hours. देखिए दो वाटर टैप्स है, दोनों एक साथ एक टैंक को भरने में कितना समय लगता है? Nine whole three by eight hours लगता है, इतना समय लगता है हम लोग को। The tap of larger diameter takes ten hour less than the smaller one to fill the tank separately. Find the time in which each tap can separately fill the tank. देखिए क्या कह रहा है, जो बड़े मुंह वाला डायमीटर, बड़े मुंह वाला टैंक है ना, जिसका डायमीटर क्या है, बड़ा है, वो क्या करता है, हम अलग अलग भरते हैं ना, छोटे वाले से अलग भरते हैं, बड़े वाले से अलग भरते हैं, तो क्या करता है, तो क्या कह रहा है हम लोग से, जो बड़ा वाला डायमीटर वाला क्या है टैप है, वो दस घंटा कम टाइम लेता है छोटे वाले से। तो हम लोग को बताना है कि जब हम अलग अलग भरेंगे तो कितना समय ले, एक टैप कितना समय लेगा, एक टैप को भरने में कितना समय, सॉरी एक टैप कितना समय लेगा उस टैंक को फिल करने में, भरने में। फिर समझिए दो टैंक, दो वाटर टैप्स है जो एक साथ एक टैंक को कितने समय भरता है, nine whole three by eight hours में भर, भरता है। और जो बड़ा वाला डायमीटर है वो दस घंटा कम समय लेता है छोटे वाले टैप से ना। अगर हम लोग अलग-अलग भरेंगे, बड़े वाले से अलग, छोटे वाले से अलग, तो कितना समय लगेगा हम लोग को पूछ रहा है फिल को, सॉरी टैंक को भरने में। यह था हम लोग का क्वेश्चन। अब Question No.10 देखते हैं क्या कर रहा है। An express train takes one hour less than a passenger train to travel one hundred thirty, uh, one hundred thirty-two kilometer between Mysore and Bangalore. If the average speed of the express train is eleven kilometer, eleven kilometer hour more than that of the passenger train, find the average speed of the two trains. यहाँ पे समझिए क्या कह रहा है हम लोग से क्वेश्चन में, जो एक्सप्रेस एक्सप्रेस ट्रेन है वो एक घंटा कम समय लेती है पैसेंजर ट्रेन से। कितना किलोमीटर, मैसूर से बैंगलोर कितना किलोमीटर है, 132 किलोमीटर। ध्यान समझिएगा, मैं एक चीज बोल रहा हूँ, मैसूर से बैंगलोर कितना डिस्टेंस के किलोमीटर, कितना डिस्टेंस है कि इन दोनों के बीच में कितना डिस्टेंस है, 132 किलोमीटर है। और जो एक्सप्रेस ट्रेन है वो कित-, क्या करते हैं, कम समय लेता है, किससे, पैसे एक घंटा कम समय लेता है पैसेंजर ट्रेन से इस डिस्टेंस को ट्रैवल करने में, यहाँ मैसूर से बैंगलोर जाने में। ठीक है, फिर समझ, समझा रहा हूँ मैं, मैसूर से बैंगलोर के बीच का डिस्टेंस कितना है, टू one hundred thirty two kilometre है। मैसूर से बैंगलोर का डिस्टेंस 132 किलोमीटर है और जो एक्सप्रेस ट्रेन है वो एक घंटा कम समय लेती है पैसेंजर ट्रेन से, यानी कि वो जल्दी पहुंच जाती है।
फिर हम लोग का आगे क्या कह रहा है, एक्सप्रेस ट्रेन, अगर हम लोग एक्सप्रेस ट्रेन एज क्या है हम लोग का is eleven kilometre, eleven kilometre hour more than that of the passenger train. अगर उसकी स्पीड क्या है 11 किलोमीटर पर आवर क्या है अधिक है किससे, पैसेंजर ट्रेन से। एक्सप्रेस ट्रेन की स्पीड 11 किलोमीटर पर आवर क्या है, 11 किलोमीटर पर आवर क्या है ज़्यादा है किससे, पैसेंजर ट्रेन से। तो हम लोग का एवरेज स्पीड बताना है दोनों ट्रेन की। फिर क्या कह रहा है, the sum of question number 11, sum of the areas of two square is 468 metre square. देखिए दो, दो क्या है, दो स्क्वायर का एरिया का सम कितना है 468 है। याद रखिए दो स्क्वायर के एरिया का सम कितना है 468 metre square. If the difference of their perimeter is 24, और दोनों के पैरामीटर का डिफरेंस कितना कह रहा है 24 कह रहा है, तो फाइंड द हम लोग को find sides of the square, find of the two square. तो हम लोग को क्या करना है, फाइंड करना है दो, दोनों स्क्वायर के साइड्स को हम लोग को फाइंड करना है। समझ में आ गया। दो स्क्वायर का एरिया कितना दे रखा है हम लोग को, यहाँ ध्यान से देखिए, दो स्क्वायर का एरिया का सम 468 दे के रखा है और हम लोग को जो पैरामीटर का डिफरेंस दे रखा है वो कितना 24 है। तो हम लोग को दोनों स्क्वायर का साइड हम लोग क्या करना है, फाइंड करना है। चलिए हम लोग एक्सरसाइज 4.4 का इंपॉर्टेंट क्वेश्चन देखते हैं। इसमें क्या है, find the number, find the nature of the roots of the following quadratic equation if the real roots exist find them. देखिए हम लोग को इन क्वेश्चन को सॉल्व करना है, सब क्वेश्चन आप जानते ही है क्या सॉल्व करना है, उतना हार्ड क्वेश्चन ये सब नहीं है, आपको आता ही होगा। इस टाइप के क्वेश्चन को तो आपको एग्जाम में पूछा जाएगा तो आप एकदम बना लीजिएगा, कहीं पे भी गलती नहीं करिएगा, क्योंकि हो सकता है ज़्यादा नंबर के लिए भी आता है। जैक बोर्ड में तो 6 नंबर के लिए पूछा जाता है ऐसे क्वेश्चन कभी-कभी, तो आपको एकदम गड़बड़ नहीं करना, ये बहुत ईजी है, आप बना सकते हैं। आप किसी के बोर्ड, कोई भी बोर्ड के विद्यार्थी है, स्टूडेंट्स है, तो आपको इस टाइप के क्वेश्चन तो आने ही चाहिए एकदम बनाने, तब आप जाके कुछ भी आसानी से कर सकते हैं। अब यहाँ पे आगे क्या कर रहा है, Is it possible to design a rectangular mango grove whose length is twice its breadth and the area is 800 meter square? If so, find its length and breadth. क्या पूछ रहा है क्वेश्चन में, क्या कर रहा है, क्या पॉसिबल है एक रेक्टेंगुलर मैंगो बगीचा बनाना, ठीक है, ग्रेव बनाना, जिसका लेंथ क्या हो, ब्रेथ से दुगना हो और एरिया कितना हो, 800 मीटर स्क्वायर हो, 800 मीटर स्क्वायर हो। अगर ये पॉसिबल है तो हम लोग को लेंथ और ब्रेथ बताना, फाइंड करना है। आप क्वेश्चन नंबर देखते हैं, एक्सरसाइज 4.4 का Question No.4 जो इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, is the following situation possible? If so determine their present age. The sum of the ages of two friends is 20 years. 4 years ago the product of their age in years was 48. देखिए क्या पॉसिबल है, दो दोस्त है जिनका, दो दोस्त जिनके एज का क्या कह रहा है, sum of age of two friend, दो, दोनों फ्रेंड के एज का सम कितना है, कह रहा है 20 है। क्या ये पॉसिबल है, पूछ रहा है हम लोग क्वेश्चन में ना, क्या पॉसिबल, इस सिचुएशन पॉसिबल है क्या कि दो फ्रेंड्स का एज, दो फ्रेंड्स के एज का सम कितना 20 है। याद रखिए दो फ्रेंड्स के एज का सम कितना कह रहा है, 20 कह रहा है, और 4 साल बाद उनका एज का जो प्रोडक्ट होगा वो कितना होगा, 48 होगा। ये क्या ये पॉसिबल है? अगर है तो हम लोग को उनका, अ, प्रेजेंट एज बताना है। तो चलिए हम लोग आगे देखते हैं Question No.5 जो एक्सरसाइज 4.4 का इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, लास्ट क्वेश्चन। यहाँ पे देखते हैं क्या लिखा है, is it possible to design a rectangular park of perimeter 80 metre and area 400 metre square, if so find its length and breadth. क्या हम लोग का एक रेक्टेंगुलर पार्क बना सकते हैं, क्या पॉसिबल है जिसका पेरीमीटर कितना हो, 80 हो और एरिया कितना 400 मीटर स्क्वायर है। तो हम लोग अगर, अगर पॉसिबल है तो हम लोग को लेंथ और ब्रेड्थ फाइंड करना है। ये था हम लोग का क्वेश्चन, सारे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन मैंने आपको एक साथ चैप्टर 4 के सारे क्वेश्चन, जितने भी क्वेश्चन थे सब मैंने इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बता दिया। आप इन सबको जरूर पढ़ के जाइए ताकि आपके एग्जाम में अच्छे नंबर आए। सो स्टूडेंट, वीडियो पसंद आए तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, कमेंट कीजिए और इस चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। Thank you.